हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप कुमार कश्यप यूट्यूब के माध्यम से आज हम लोग जिस औषधीय वनस्पति की पहचान कर रहे हैं उसका नाम maankand है। maankand को Mahapatra के ना, के नाम से भी जाना जाता है मित्रों, और कहीं कहीं इसको मनाकंद के नाम से भी जाना जाता है। क्षेत्रीय भाषा में इसको ग्रामीण ग्रामीण भाषा में इसको कहीं कहीं पेचकी के नाम से जानते हैं। ये दो प्रकार का होता है, मीठा और कड़वा, है ना मित्रों। और इसका जो औषधि प्रयोग किया जाता है वो बहुत ही दिव्य है, तो इसके बारे में जानकारी बता दे रहा हूँ मित्रों। इसको इंग्लिश में बोलते हैं giant एसो gaint alocasia, giant alocasia के नाम से इसको इंग्लिश में जानते हैं। और इस vanaspati का जो botanical name है वह है alocasia Indica के नाम से इसको जाना जाता है मित्रों, है ना। यह बहुत ही दिव्य औषधि है और ज़्यादातर इसका औषधि प्रयोग लोग कंद का प्रयोग कर लेते हैं। कहीं कहीं इसका पत्तियों का भी प्रयोग का उल्लेख है, खासतौर पे कान दर्द जैसे रोगों में, ठीक है मित्रों। और यह तकरीबन तीन से छः फीट बड़ा होता है और ये साधारण केवल इसकी पत्तियाँ होती हैं। इसकी पत्तियाँ में पत्तियाँ बहुत बड़ी होती हैं, पत्तियाँ दो से तीन फीट बड़ी होती हैं और इसका स्वाद कसाय होता है। और इसमें जो प्रमुख रूप से जो रसायन पाए जाते हैं, प्राकृतिक रूप से जो घटक पाए जाते हैं वो ज़्यादा है इसके कंद में प्रमुख रूप से पाए जाते हैं, जैसे स्टार्च या फिर कैल्शियम ऑक्सलेट इसमें बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है मित्रों, है ना। और इसका औषधि प्रयोग किन किन क्षेत्र में किया जाता है वह बता दे रहा हूँ, जैसे कि पाचन क्रिया को मजबूत बनाने के लिए एकदम रामबाण औषधि है। उसके बाद ये शरीर को हष्ट पुष्ट बनाने में भी दिव्य औषधि का काम करता है। urine dosh, urine दोष संबंधित जो रोग होते हैं, मूत्र दोष संबंधित जो दोष होती हैं, उन दो दोषों को यह दूर करने में एकदम रामबाण औषधि का काम करता है मित्रों, है ना। उसके बाद है जैसे कि जॉइंट पेन, जोड़ों का दर्द, गठिया, साइटिका जैसी जो बीमारियां होती हैं, उस प्रकार से रोगों में ये दिव्य औषधि का काम करता है मित्रों। उसके बाद है जैसे कि कान दर्द, कान दर्द में भी इसका औषधि प्रयोग किया जाता है। और कहीं कहीं इसको आर्थराइटिस, पाइल्स, bavashir संबंधी जो बीमारियां होती हैं, उस प्रकार से रोगों में इसका रामबाण औषधि का प्रयोग किया जाता है मित्रों, है ना। तो मेरे चैनल के माध्यम से दिया हुआ जानकारी अगर आपको पसंद आवे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।